तो गाइस आपका स्वागत है आश्रम classes आर्यावर्त पर। आज हम राजस्थान के अंतर्गत जो किसान आंदोलन हुए, राजस्थान के अंतर्गत जो किसान आंदोलन हुए उनके बारे में आज मैं चर्चा करने का जो प्रयास करूंगा। तो चलिए बिना देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज वीडियो एक मोटिवेशन के साथ स्टार्ट करते हैं। चलिए मित्रों मोटिवेशन आज का जान लेते हैं, क्या है मोटिवेशन, क्योंकि मोटिवेशन ही मनुष्य के अंतर्गत यानी आपके अंतर्गत जिज्ञासा भरेगा। तो चलिए, डूब कर डूब कर मेहनत करो अपने आज पर, अर्थात तुम आज डूब कर मेहनत करो, पूर्ण लगनता से मेहनत करो, कल जब उभरोगे सबसे अलग ही निकलोगे। अर्थात तुम जब कल उभरोगे, अर्थात पढ़ाई के अंदर तुम सक्षम होगे, अर्थात तुम पढ़ाई के अंदर सफल हो जाओगे, तो तुम अलग ही निकलोगे, तुम्हारी अलग ही पहचान होगी। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। आज का हमारा जो सेशन है वो है राजस्थान के किसान आंदोलन पर। राजस्थान का जलियांवाला बाग की घटना से जाना जाता है, जहां ब्रिटिश सेना ने 17 नवंबर 1913 को करीब 1500 कबीलाइयों को मार गिराया था। तो सर्वप्रथम मैं हर एक प्रश्न की देखो व्याख्या सहित बताऊंगा, क्योंकि व्याख्या करूंगा तो आपको देखो हर एक बेसिक से पता चल जाएगा, क्योंकि एक प्रश्न के अंतर्गत मैं कई ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बताने का आपको प्रयास करूँगा। और ये देखो मैं जो बता रहा हूँ ये हर एक एग्जाम में आने वाले महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। देखो जैसे हाई कोर्ट में अलग अलग एग्जाम में आए जाए वही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो चलिए राजस्थान का जलियांवाला बाग, देखो ये जलियांवाला बाग है ना, ये कहाँ पर है? ये अमृतसर के अंतर्गत आता है। अमृतसर कहाँ पर है? तो ये है पंजाब। कहाँ पर है? तो ये मित्रों पंजाब। कहाँ पर आया हुआ आपका? पंजाब आया हुआ। तो चलिए जान लेते हैं कि राजस्थान का जलियांवाला बाग, देखो ये जो जलियांवाला बाग है ये भी अमृतसर में एक घटना ऐसी ही घटित हुई थी जहां पर अंग्रेजों ने गोलीबारी की थी और कई लोग मारे गए थे। तो इसी उसी प्रकार राजस्थान में एक भी एक ऐसी घटना घटित हुई थी जहां पर अंग्रेजों ने गोलीबारी से कई आदिवा आदिवासी थे उन्हें मार गिराया था। तो राजस्थान का जलियांवाला बाग की घटना से जाना जाता है, जहां ब्रिटिश सेना ने 17 नवंबर 1913 को करीब 1500 कबीलाइयों को मार गिराया था। वह स्थान है, तो मित्रों वह स्थान कौन सा है? तो ये है मानगढ़ है। और मानगढ़ मित्रों कहाँ पर आया हुआ है? तो ये आया हुआ है बांसवाड़ा में। कहाँ पर आया हुआ है? तो ये आया है बांसवाड़ा में। तो देखो ये मानगढ़ है जो बांसवाड़ा में आया हुआ है। और ये घटना कब घटित हुई थी मित्रों? तो ये हुई थी 17 नवंबर 1913 को करीब 1500 कबीले मार गिरे थे। तथा गोली में 1500 अधिक यानी जो आदिवासी मारे गए थे। चलिए दूसरे क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन बिजोलिया आंदोलन से संबंधित नहीं है, अर्थात कौन सा संबंधित नहीं है? तो देखो सीता सीताराम साधु, ये सीताराम साधु ये देखो सम्मिलित थे। इन्होंने भी बिजोलिया जो किसान आंदोलन राजस्थान में सबसे बड़ा आंदोलन जो लंबे समय तक चलने वाला जो आंदोलन है उसमें ये सब विजय सिंह पथिक मित्रों ये भी थे, माणिक्यलाल वर्मा भी थे, लेकिन गोविंद राम नहीं थे मित्रों, गोविंद राम नहीं थे।
भगत आंदोलन संबंधित है मित्रों? तो भगत आंदोलन है किससे संबंधित है? ये गोविंद गिरी से संबंधित है। और मित्रों मैं बता देता हूँ कि गोविंद गिरी वही हैं जो कि जो हुई थी जलियांवाला बाग हत्याकांड, यानी यहाँ पे यहाँ पे इन्होंने ये जैसे कि ये जो सभा बुलवाई थी, ये इन्हीं इन्हीं के आदेशों से बुलाई गई थी, परंतु जब अंग्रेजों ने गोलीबारी से यानी कई आदिवासी मारे गए थे। तो भगत आंदोलन संबंधित हैं तो ये है गोविंद गिरी से। इसलिए मित्रों मैं व्याख्या तो नहीं बताऊंगा क्योंकि बहुत वीडियो लंबा हो जाएगा, आप वीडियो को स्टॉप करके भी इस व्याख्या को पढ़ सकते हैं। जो हमारा चौथा क्वेश्चन है, गोविंद गिरी के नेतृत्व में भील आंदोलन को दबाने के लिए मानगढ़ का जनसंहार किस वर्ष हुआ था? तो ये हुआ था 1913 में। मैं आगे आपको डेट बता दी है। साधु सीताराम दास किस कृषक आंदोलन से संबंधित थे? तो मित्रों ये बिजोलिया किसान आंदोलन से संबंधित थे। चलिए आगे बढ़ते हैं। अशोक पर परमार को ऊपर माल की जागीर किस किससे प्राप्त हुई थी? तो ये महाराणा सांगा से हुई थी। और ऊपर माल की जागीर कहाँ पर है मित्रों? तो ये कहाँ पर है? ये मित्रों भीलवाड़ा में। कहाँ पर है? तो ये है भीलवाड़ा में। कहाँ पर है? भीलवाड़ा में। चलिए आगे बढ़ते हैं। बेगू किसान आंदोलन के नेता जो शहीद हुए थे तो ये कृपा जी हुए थे। कौन हुए थे? कृपा जी, जिन्हें कृपा जी भी कहते थे। चलिए आगे बढ़ते हैं। बेगू किसान आंदोलन के बारे में कुछ व्याख्या बता देता हूँ आपको। बेगू किसान आंदोलन उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में रामनारायण चौधरी के नेतृत्व में शुरू हुआ था। उन्नीस सौ तेईस में किसानों के प्रमुख रूपा जी और कृपा जी धाकड़ सेना की यानी धाकड़ सेना की गोलीबारी में शहीद हो गए थे मित्रों। राजस्थान के किस आंदोलन में सेवा संघ के साथ हुए समझौते को सरकार ने बोल्शेविक फैसले की संज्ञा दी थी? तो ये बेगू किसान आंदोलन से यानी वहाँ पर संज्ञा दी गई थी। चलिए आगे बढ़ते हैं। हमारा आठवां क्वेश्चन से क्या है कि बिजोलिया आंदोलन का दूसरी बार प्रारंभ होने का कारण था। तो मित्रों संवरीकर। अब पूछोगे संवरीकर क्या होता है? तो देखो संवरीकर क्या होता है, मैं व्याख्या इसमें बता देता हूँ आपको। बिजोलिया के राव कृष्ण सिंह ने 1903 में जनता पर संवरी लगा लागत लगाई थी। एक लागत होती है, एक कर होता था, जिसके अनुसार पट्टे के हर व्यक्ति को अपनी लड़की की शादी के अवसर पर पाँच रुपये संवरी कर के रूप में ठिकाने को देना होता था। अर्थात पाँच रुपये जो कर था वो देना पड़ता, लड़की के शादी के अवसर पर देना होता था मित्रों। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से गलत युग्म को पहचानिए मित्रों। गलत युग्म को पहचानिए। देखो बिजली किसान आंदोलन है ये मित्रों विजय सिंह पति के नेतृत्व में हुआ था, आप जानते हैं साधु सीताराम है, ऐसे कई के नेतृत्व में हुआ था। बेगू किसान आंदोलन देखो रामनारायण चौधरी के नेतृत्व में हुआ था। बीकानेर किसान आंदोलन ये कुंभाराम के नेतृत्व में, परंतु मारवाड़ आंदोलन है ये पंडित नेनूराम के के नेतृत्व में नहीं हुआ था। चलिए आगे बढ़ते हैं। दसवां जो हमारा किसने राजस्थान में स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान 1921 और 22 में भील आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? तो मोतीलाल तेजावत ने मित्रों किया था। देखो मोती मोतीलाल तेजावत के बारे में कुछ और बता देता हूँ, क्योंकि इसके बारे में बहुत प्रश्न आते हैं। मोतीलाल तेजावत ने उदयपुर और सिरोही के आदिवासियों में जागृति लाने का काम किया था। इन्होंने अत्यधिक करों, बेगार आदि के विरुद्ध 1921 में मार्तकुंडिया, जो चित्तौड़गढ़ में पड़ता है, में एक ही आंदोलन चलाया था। तो आप प्रश्न आ सकता है कि मार्तकुंडिया कहाँ पर है? तो चित्तौड़गढ़ में एक ही आंदोलन कहाँ चलाया गया था? तो ये कहाँ पर चलाया गया? चित्तौड़गढ़ में। यह आंदोलन भीलों के भोमट क्षेत्र में चलाया गया गया, इसलिए इसे भोमट भील आंदोलन भी कहते हैं। मोतीलाल तेजावत के नेतृत्व में नीमड़ा उन्नीस सौ इक्कीस में एक विशाल आदिवासी सम्मेलन हुआ था, जिसमें सेना की गोलीबारी में बारह सौ भील मारे गए थे मित्रों। चलिए आगे बढ़ते हैं। विजय सिंह पथिक, विजय सिंह पथिक ने किस आंदोलन का नेतृत्व किया था? तो मित्रों बिजुलिया किसान आंदोलन का नेतृत्व विजय सिंह पथिक ने किया था। और इनका जो नाम आपको पूछ ले तो भूप सिंह भी कई बार परीक्षा में प्रश्न पूछा गया है, इसका दूसरा नाम कौन सा था? तो दूसरा नाम कौन सा मित्र था? तो भूप सिंह था। कौन था? भूप सिंह था। चलिए आगे बढ़ते हैं। जो हमारा बारहवां क्वेश्चन है कि उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी में कुंवर मदन सिंह के नेतृत्व में किसान ने कहाँ आंदोलन किया था? तो ये कहाँ पर आंदोलन किया था? तो करौली में मित्रों आंदोलन किया था, करौली में। राजस्थान में एक ही आंदोलन का सूत्रपात किसने किया था? तो ये किसने किया था? मोतीलाल तेजावत ने किया था। बिजुलिया किसान आंदोलन में किस जाति के किसान सर्वाधिक संख्या में थे? तो धाकड़ जो जाति थी उनके जो किसान थे वो अधिक संख्या में थे। चलिए मित्रों, आज का जो हमारा वीडियो है आज यहीं तक है। यदि आपने हमारे जो आश्रम classes आर्यावर्त चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, और मैं आने वाले समय में भी ऐसी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपको सामने लाता रहूँगा। आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, हमारा सपोर्ट कीजिएगा। देखो मित्रों, हर एक प्रश्न की व्याख्या और एक एक प्रश्न, देखो मैंने आपको जितने भी प्रश्न बताए उनके साथ मैंने व्याख्या सहित बताए आपको। जैसे कि प्रश्न तो भले ही मैंने दो तीन यानी जैसे कि आठ या नौ क्वेश्चन से बताए, दस क्वेश्चन बताए, लेकिन उसके अंतर्गत मैंने कई व्याख्या सहित आपको अन्य प्रश्न और भी बताए हैं। तो मैं आने वाले समय में भी मैं मात्र क्वेश्चन तो आपके सामने दस या बारह क्वेश्चन ही लेके आऊँगा, लेकिन उसके अंदर के भी मैं कई क्वेश्चन आपको बताऊँगा, जिससे आपके तीन तीस क्वेश्चन हर एक वीडियो के अंतर्गत हो जाएंगे। तो चलिए मित्रों, आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।